Hello class 12th, welcome to learn with ZENITH GURU। मैं हूं निकी पंडित और जैसा कि आप सबको पता है कि लास्ट क्लास में हमने colligative property स्टार्ट कर दिया था। आप सबको पता है कि कितने टाइप की कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी हमें पढ़नी है? चार टाइप की। कौन कौन से चार टाइप थे? पहला था हमारा relative lowering in vapour pressure. Second हमने क्या किया था? हमने किया था elevation boiling point. ये दो टॉपिक हमने कल की क्लास में कवर कर लिया था। आज की क्लास में हमें करना है DEPRESSION_IN_FREEZING_POINT पहला, और दूसरा क्या है OSMOSIS प्रेशर एंड ऑस्मोटिक, ये एक ही है, ठीक है। ये दो टॉपिक हम आज की क्लास में कवर करेंगे। सबसे पहले हेडिंग लगाओ, हमारा होगा DEPRESSION_IN_FREEZING_POINT। DEPRESSION_IN_FREEZING_POINT। देखो, DEPRESSION_IN_FREEZING_POINT जानने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है। फ्रीजिंग पॉइंट जब VAPOUR_PRESSURE लिक्विड का इक्वल हो जाए VAPOUR_PRESSURE ऑफ सॉलिड के बराबर, तो हम बोलेंगे उसको कि ये जो भी सब्सटेंस है वो क्या होना स्टार्ट हो जाता है, वेपर, वो जो वेपर से सॉलिड में धीरे धीरे कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। जैसे जो लिक्विड है वो सॉलिड में कन्वर्ट होना कब स्टार्ट हो जाएगा, जब हम धीरे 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 उसका टेम्परेचर कम कर देंगे और एक पॉइंट ऐसा आएगा जहां पे लिक्विड जो है क्या हो जाएगा, लिक्विड का जो VAPOUR_PRESSURE है वो धीरे धीरे सॉलिड के VAPOUR_PRESSURE के इक्वल आ जाएगा। उसी पॉइंट को हम कहते हैं, अ, फ्रीजिंग पॉइंट, ठीक है। लिख लेते हैं freezing point, the vapour pressure of the VAPOUR_PRESSURE of liquid become equal to become equal to the VAPOUR_PRESSURE of VAPOUR_PRESSURE of solid is known as freezing point. उस पॉइंट को हम कहते हैं फ्रीजिंग पॉइंट। यहाँ पे फ्रीजिंग पॉइंट जानने के बाद एक टर्म है DEPRESSION_IN_FREEZING_POINT। DEPRESSION_IN_FREEZING_POINT से हम क्या समझ रहे हैं कि जो भी फ्रीजिंग पॉइंट होगा वो धीरे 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 जितना होना चाहिए था उतना नहीं, उससे भी और ज्यादा कम हो गया है। तो ऐसा कब होता है, कैसे होगा? देखो, अगर हमारे पास एक बीकर लिया हमने, ठीक है, उसमें हमने प्योर SOLVENT ले लिया, प्योर SOLVENT जैसे कि यहाँ पे ले लिया हमने वाटर। अब सबको पता है कि वाटर जो है वो जीरो डिग्री पे जमना स्टार्ट हो जाता है, ये जीरो डिग्री पे जम गया। लेकिन अब जब इसी वाटर में हम कोई एक ऐसा solute डाल देंगे जो कि नॉन वॉलेटाइल है, कैसा solute डालेंगे इसके अंदर? नॉन वॉलेटाइल solute. तो अब जो इसके फ्रीज होने की पावर है, जैसे पहले जीरो पे वो फ्रीज हो जाता था, अब ये जीरो पे फ्रीज नहीं होगा, इसका जो टेम्परेचर है वो और नीचे तक जाएगा तब जाके फ्रीज होगा। इसका एक एग्जाम्पल बताती हूँ चलो आपको मैं। जैसे अभी बहुत गर्मियों का टाइम है, आप लोगों को आइसक्रीम बहुत पसंद है, ठीक है। जब मलाई वाली आइसक्रीम आप खाते हो, जो आते हैं ना एक के जैसे टुकड़े करके चार, और बहुत टेस्टी सा जो होता है मलाई वाला, है ना, पैकेट वाले की नहीं बात कर रही हूँ मैं, जो कड़कती धूप में वो घंटी बजा बजा के आते हैं उस वाले की बात कर रही हूँ, ठीक है। तो वो आपको जब मलाई वाली आइसक्रीम देता है जिसमें केसर, पिस्ता, बादाम सब मिला होता है, जब आप उसको खाते हो तो उसमें क्या आपको थोड़ा थोड़ा सॉल्ट जैसा टेस्ट आता है? आया ही होगा, मे बी आपने नोटिस नहीं किया होगा, और अगर किया भी होगा तो उसके पीछे का रीजन नहीं पता होगा आपको, है ना। ढूँढने की कोशिश तो बिल्कुल नहीं की होगी क्योंकि तब तो आइसक्रीम खानी थी ना, पिघल जाती। तो अब देखो हुआ क्या कि जब आप वो आइसक्रीम खा रहे हो तो उसमें नमक का टेस्ट आता है, ऐसा क्यों? और दूसरा क्वेश्चन क्या आता है हमारे दिमाग में कि इतनी भरी दोपहर में जो आइसक्रीम वाले हैं वो आइसक्रीम बेच रहे हैं, पर उनकी आइसक्रीम क्यों नहीं पिघल रही है? वहीं देखो आप बर्फ ला के बाहर रख दो इतनी टेम्परेचर में तो वो धीरे धीरे पिघलना स्टार्ट हो जाता है। बट आइसक्रीम वाला क्या करता है, सुबह से अपने घर से निकला हुआ है और जब तक उसकी आइसक्रीम खत्म नहीं हो जाती तब तक वो इधर उधर घूमता रहेगा। टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई है, है ना, 40 डिग्री तक हमारा टेम्परेचर जाता है गर्मियों में। तो इतने ज़्यादा टेम्परेचर में कैसे वो जो आइस है उसको कैसे बचा के रखते हैं, वो पिघलता क्यों नहीं है, जो आइसक्रीम है कैसे जमी रहती है? क्योंकि आइसक्रीम को जमाने के लिए जीरो डिग्री सेल्सियस तो टेम्परेचर नहीं चाहिए, उससे बहुत ज़्यादा कम चाहिए। अगर हम प्योर वाटर लेते हैं उसको हमें फ्रीज करने के लिए जीरो डिग्री चाहिए, बट अगर उसी में हमने बहुत सारे solute डाल दिए जो कि नॉन वॉलेटाइल है, तो ऐसे सब्सटेंस का जो फ्रीजिंग पॉइंट होता है बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। तो नॉर्मल आइस से हम जो हमारा आइसक्रीम है उसको तो फ्रीज नहीं कर सकते, नहीं रख सकते, वो पिघल जाएगा तुरंत ही। तो ऐसा आइसक्रीम वाले क्या करते हैं, कौन सा बर्फ लेकर आते हैं जिससे आइसक्रीम नहीं पिघलती है? तो वो लेकर आते हैं नमक वाला बर्फ, ठीक है। पानी लिया, पानी के अंदर भर के सॉल्ट डाल दिया, ठीक है, इसके अंदर सॉल्ट डाला जो कि नॉन वॉलेटाइल था।
और ये क्या है? solute, ठीक है। SOLVENT के अंदर नमक डाल दिया यानी कि solute डाल दिया। अब जो इसका फ्रीजिंग पॉइंट है, वाटर का जीरो डिग्री था, दोनों को ऐड करने के बाद इनका फ्रीजिंग पॉइंट माइनस फाइव से भी नीचे चला जाता है। हमें पता है कि आइसक्रीम जो होगी वो मान लो माइनस थ्री माइनस फोर तक फ्रीज हो रही होगी, बट अब इनका तो देखो ये कितने टेम्परेचर तक बियर कर सकते हैं, ये माइनस फाइव माइनस एट तक जा सकते हैं। इनका जो इतना टेम्परेचर होता है वो इतना कम होता है एक सॉल्ट को ऐड करने से, ठीक है। तो वही जो आइसक्रीम वाले होते हैं वो कैसा बर्फ लेकर आते हैं, वो लेकर आते हैं ब्राइन सोल्यूशन का बर्फ, यानी कि नमक वाले पानी का बर्फ। इसीलिए हम जब आइसक्रीम खाते हैं, जब हम आइसक्रीम टेस्ट करते हैं तो उसमें सॉल्ट का भी टेस्ट आता है। क्लियर है इतना? देखो ठीक है इतना। तो यहां से हम डेफिनेशन क्या लिख सकते हैं, when a when a non-volatile when a non-volatile solute add in a solvent in a solvent to make solution, then the freezing point then the freezing point of solution decreases decrease as compared to as compared to pure solvent. Pure solvent का फ्रीजिंग पॉइंट जीरो डिग्री सेल्सियस था, लेकिन जैसे ही हमने उसमें नॉन वॉलेटाइल solute ऐड कर दिया, अब उसका फ्रीजिंग पॉइंट कहाँ तक पहुंच गया, माइनस फाइव से लेकर माइनस एट माइनस नाइन तक चला गया है, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं DEPRESSION_IN_FREEZING_POINT, जहां पे नॉन वॉलेटाइल solute ऐड करने से फ्रीजिंग पॉइंट डिक्रीज हो जाता है। इसका ग्राफ देखते हैं। DEPRESSION_IN_FREEZING_POINT को हम रिप्रेजेंट करते हैं डेल्टा टी एफ से, ठीक है। इसका graph temperature and VAPOUR_PRESSURE, तो इसमें क्या होगा, पहले टेम्परेचर ज्यादा होगा, ठीक है। हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, टेम्परेचर को डिक्रीज कर रहे हैं, तो हम यहाँ पे टेम्परेचर को डिक्रीज करें, यहाँ से डिक्रीज हुआ और ये और नीचे पहुंच गया। यहाँ पे क्या होगा, लिक्विड का जो VAPOUR_PRESSURE होगा वो इक्वल हो जाएगा सॉलिड के VAPOUR_PRESSURE के, ठीक है। ये किसके लिए था, ये था हमारा SOLVENT के लिए।
उसका टेम्परेचर हमने यहाँ से लेकर यहाँ तक कर दिया। लेकिन जैसे ही हमने solution लिया, solution लेने से क्या हो जाएगा, उसका जो टेम्परेचर है वो और ज़्यादा कम हो गया, ये कुछ यहाँ तक पहुंच गया, एक ये और ज़्यादा कम हो गया। हम मान लें अगर ये ऐसे था और ये यहाँ से और ज़्यादा कम हो गया, तो एक टेम्परेचर हमारा ये आया है, एक टेम्परेचर हमारा ये आया। ये टेम्परेचर कौन सा था, टी नॉट एफ, जब हमारे पास प्योर SOLVENT था। और ये टेम्परेचर कब है, टी एफ, जब हमने solution ले लिया, तो उसका जो टेम्परेचर था वो कैसा हो गया, डिक्रीज हो गया। ठीक है, ये हमारा solution का है, ये solution का ग्राफ जाएगा और ये किसका ग्राफ जाएगा, ये हमारा SOLVENT का ग्राफ है, प्योर SOLVENT जब सिर्फ वाटर था, और ये जब इसमें हमने वाटर और सॉल्ट दोनों मिला दिया। तो अगर हम चेंज इन फ्रीजिंग पॉइंट की बात करें तो क्या हो जाएगा, इन दोनों के बीच का डिफरेंस है, तो ये हमारा हो जाएगा T naught F minus T F. ठीक है, ये यहाँ से हमने यहाँ पे लिख लिया T naught F minus T F. T naught F क्या है, टेम्परेचर ऑफ प्योर SOLVENT, और टी एफ क्या है, टेम्परेचर ऑफ solution, और डेल्टा टी एफ क्या है, change in temperature, change in temperature. तो जैसा कि आप सबको पता है कि जो, अ, ये हम, अ, DEPRESSION_IN_FREEZING_POINT देख रहे हैं, ये colligative property है, तो नंबर ऑफ मोल्स पे डिपेंड करती है। तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं कि जो डेल्टा टी एफ है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है मोलालिटी के। अब जैसे ही हम मोलालिटी ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन हटाएंगे, क्या हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा के एफ इंटू एम। के एफ क्या है, क्रायोस्कोप कांस्टेंट, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट, और दूसरा क्या है, molal, uh, molar DEPRESSION_IN_FREEZING_POINT। इन दोनों में से आप कोई सा भी लिख सकते हो। अब देखो ये मोलालिटी के इक्वल है, तो क्या हो जाएगा, delta T F is equal to K F into गिवन मास, हम नंबर ऑफ solute की बात करें तो हो जाएगा हमारा given mass upon molecular mass, given mass upon molecular mass into thousand upon volume, sorry thousand upon यहाँ पे आएगा SOLVENT इन ग्राम। ये फॉर्मूला बनेगा अब DEPRESSION_IN_FREEZING_POINT का। क्लियर है? यहाँ पे हमने DEPRESSION_IN_FREEZING_POINT कवर किया है। अब इसके बाद आता है OSMOTIC_PRESSURE और OSMOSIS। OSMOTIC_PRESSURE और OSMOSIS। तो देखो OSMOSIS क्या होता है, एक डायग्राम से समझेंगे हम। ये हमने यहाँ से लिया है एक बीकर, और अब इस बीकर में हम क्या करेंगे, एक इन्वर्टेड फनल डालेंगे। ये हमने यहाँ पे लिया है ये इन्वर्टेड फनल, फनल को हमने उल्टा करके डाल दिया और इस पे हमने क्या लगा दिया, एक मेम्ब्रेन लगाया है यहाँ पे। और अब इस फनल के अंदर हमने क्या डाला है, इस फनल के अंदर हमने डाला है शुगर solution, शुगर solution, ठीक है। यहाँ पे क्या भरा है, शुगर solution यहाँ तक भरा हुआ है। क्लियर है? और बाकी के बीकर में क्या फिल किया है हमने, वाटर। यहाँ पे हमने फिल किया है वाटर। देखो वाटर के अंदर कोई भी solute पार्टिकल्स नहीं है, और अगर होगा भी तो हम मान लेते हैं 0.01% होगा। तो अगर यहाँ पे हम देखें कि solute के पार्टिकल्स नहीं हैं तो वाटर को हम क्या मान सकते हैं, लेस कंसंट्रेटेड मान सकते हैं। वहीं जो शुगर solution है इसमें solute के पार्टिकल्स बहुत ज्यादा हैं, तो हम इसको कंसंट्रेटेड मान लें। ये क्या हो जाएगा, ये हमारा डाइल्यूट है। वहीं जो शुगर solution है वो कैसा है, मोर कंसंट्रेटेड है।
इसको हम लेस कंसंट्रेटेड लिखते हैं, ये हमारा लेस कंसंट्रेटेड है, ठीक है। अभी जो मैं बता रही थी कि यहाँ पे हमने एक मेम्ब्रेन लगाया है, इसको हम बोलते हैं एसपीएम। एसपीएम क्या है? Semi permeable membrane. Semi permeable membrane क्या करता है, ये कुछ चीजों को अलाउ करता है इसके थ्रू एंटर करने के लिए। ज्यादातर ये ऐसे सब्सटेंस को अलाउ करता है जिसके पार्टिकल्स बहुत ज्यादा छोटे होते हैं, जैसे कि पानी। इस सेमी परमे-, इस सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के थ्रू वाटर अंदर जा सकता है, पर इस जो फनल के अंदर है शुगर सोल्यूशन, तो शुगर सोल्यूशन के पार्टिकल्स इस मेम्ब्रेन से बाहर नहीं आ सकते क्योंकि ये मेम्ब्रेन इतना अलाउ ही नहीं करता है। इसका एक एग्जाम्पल, जब हम, अ, चाय छन्नी, चाय छन्नी सबने देखी है, चाय छन्नी से हम जब चाय को छानते हैं तो सिर्फ लिक्विड वाला पार्ट ही नीचे आता है, बाकी जो टी लीव्स होती है वो ऊपर छन जाती है। तो इसी तरीके से हम समझ सकते हैं ये जो सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है ये लाइक चाय छन्नी है। ये क्या करेगा, ये सिर्फ वाटर को एंटर करा सकता है, टी लीफ को नहीं, ठीक है। यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं एसपीएम के बारे में, semi permeable membrane SPM allow only solvent, SPM allow only solvent, SPM allow only solvent to pass through it, pass through it because of very small particle size, because of very small particle size, or it does not allow solute due to larger size. Larger size होने की वजह से ये solute को अलाउ नहीं करता है पास करने के लिए, बट सॉल्वेंट को अलाउ कर देता है, ठीक है। अब देखो धीरे धीरे यहाँ से जो सॉल्वेंट होगा, क्योंकि इसने तो अलाउ कर दिया, सॉल्वेंट धीरे धीरे इस मेम्ब्रेन से यहाँ पे अंदर जाता रहेगा, जाता रहेगा। अगर इसके अंदर वाटर के और भी पार्टिकल्स चले गए हैं तो इसका देखो धीरे धीरे क्या होगा, ये फिल होता जाएगा। पहले इसका हाइट यहाँ तक था, अब इसका हाइट कितना इतना बढ़ गया है सोल्यूशन के, वो सॉरी सॉल्वेंट के एंटर करते ही। तो यहाँ से हम OSMOSIS क्या लिख सकते हैं, the movement of solvent from lower concentration, इसका कंसंट्रेशन कम था, from lower concentration to higher concentration is known as osmosis. लिख सकते हैं the movement of the The movement of solvent from lower concern from lower concentration to higher concentration, from lower concentration to higher concentration is known as osmosis. ठीक है, और यहाँ पे जो OSMOSIS हो गया, यहाँ से एक फॉर्मूला भी आया है। फॉर्मूला क्या है? Pi is equal to rho G H, जिसमें से रो क्या है, देखो पाई क्या है, OSMOTIC_PRESSURE है। अभी OSMOTIC_PRESSURE के बारे में भी हम जानेंगे। रो क्या है, density, density of SOLVENT। H क्या है, हाइट। अभी हमने देखा कि जैसे SOLVENT का मूवमेंट हुआ थ्रू सेमी परमेबल मेम्ब्रेन, जो हाइट थी फनल के अंदर वो क्या हो गई, इंक्रीज हो गई, तो वो वाला हाइट है। और जी क्या है, ग्रेविटेशनल फोर्स। ग्रेविटेशनल फोर्स क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, अगेंस्ट द ग्रेविटी काम कर रहा है, ये ऊपर की तरफ हमारा solution जो है वो मूव कर रहा है, इसलिए यहाँ पे हमने जी क्या लिया है, ग्रेविटेशनल फोर्स कितना लगेगा। क्लियर है? OSMOSIS पता चल गया। हमें जानना है OSMOTIC_PRESSURE क्या होता है। OSMOTIC_PRESSURE जानने के लिए फिर से हमें एक डायग्राम बनाना पड़ेगा। ये बनाया हमने। अब देखो इसमें हम लगा रहे हैं एक सेमी परमेबल मेम्ब्रेन यहाँ पे बीच में, यहाँ पे हमने सेमी परमेबल मेम्ब्रेन लगा दिया, ये है एस पी एम। क्लियर है? यहाँ पे हम लेंगे शुगर solution, यहाँ पे हमने लिया शुगर solution और यहाँ हम ले रहे हैं नॉर्मल वाटर, यहाँ पे हमने लिया है वाटर। ठीक है, अब अब इसमें हम क्या कर रहे हैं, देखो इतनी आप, इतनी चीज आपको पता है कि अगर हम इस पे कोई भी प्रेशर ना लगाए तो OSMOSIS कहाँ से कहाँ पे मूव करेगा। ये जो वाटर सोल्यूशन है ये सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के थ्रू इधर जाने की कोशिश करेगा, शुगर सोल्यूशन की तरफ जाने की कोशिश करेगा, ठीक है। लेकिन अगर क्या हो, हम यहाँ पे प्रेशर इंक्रीज कर दें, कहाँ पे हम प्रेशर इंक्रीज करेंगे, इसकी शुगर सोल्यूशन की तरफ अगर हम प्रेशर इंक्रीज कर देते हैं, यहाँ पे हम प्रेशराइज करते हैं सोल्यूशन को, तो ये क्या करेगा, ये इधर जाने की कोशिश करेगा पर जा तो नहीं पाएगा क्योंकि ये परमिएबल मेम्ब्रेन इसको अलाउ ही नहीं करेगी इधर जाने के लिए। बट ये इसके इफेक्ट को कैंसिल आउट तो कर सकता है, ये OSMOSIS प्रेशर को रोक तो सकता है, ठीक है। यहाँ से, यहाँ पे प्रेशर इंक्रीज करने से क्या हो जाएगा, यहाँ से हमने प्रेशर इंक्रीज कर दिया तो सोल्यूशन इसके थ्रू जा नहीं पाएगा, बट जो यहाँ पे सोल्यूशन, जो वाटर आ रहा है उसके इफेक्ट को ये कैंसिल आउट कर देगा, उसके इफेक्ट को ये रोक देगा। तो जो OSMOSIS के प्रेशर, जो OSMOSIS के फ्लो को रोकता है, ठीक है, या जो OSMOSIS प्रोसेस को रोकता है उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं OSMOTIC PRESSURE। OSMOSIS को रोकने के लिए जो प्रेशर लगाया जाता है उसको कहेंगे हम OSMOTIC PRESSURE, ठीक है। लिख लेते हैं फटाफट से, the pressure, the pressure apply to stop the, the pressure applied to stop the process of osmosis, to stop the process of osmosis is known as, is known as osmotic pressure, ठीक है, जिसको हम पाई से रिप्रेजेंट करते हैं। ये हमारा हो जाएगा OSMOTIC PRESSURE। इसमें जो हमने ये एसपीएम यूज किया है, ये एसपीएम कहाँ से मिलता है, कैसा होता है, देखो ये एसपीएम आपको नेचुरली भी मिल जाएगा और सिंथेटिक भी मिलेगा। अगर हम नेचुरल एसपीएम की बात करें तो ये हमें पिग के ब्लैडर में मिलता है। पिग के ब्लैडर से हम ये निकाल के लेकर आते हैं, ठीक है, मतलब पिग का ब्लैडर जो है यहाँ पे वो एसपीएम की तरह काम करेगा। लेकिन अगर हम सिंथेटिक की बात करें तो सिंथेटिक में हम क्या लेते हैं, पर्चमेंट लेते हैं।
सिंथेटिक का एग्जाम्पल हो जाएगा पार्चमेंट। क्लियर है इतना? ठीक है। अब यहां से भी एक फॉर्मूला आया है। फॉर्मूला क्या है वो? Pi is equal to C R T. अब इसमें C क्या है? Number of moles. Number of moles यानी कि अगर हम मोलारिटी की बात करते हैं तो C यहाँ पे मोलारिटी का ही काम करेगा। अब देखो मोलारिटी क्या होता है? Number of moles of solute upon solution in litre, यही होगा वॉल्यूम। तो यहां से हम क्या लिख सकते हैं? Pi is equal to C की जगह मैं लिख दूं, यहाँ पे हो जाएगा हमारा given mass upon molecular mass into upon में वॉल्यूम आएगा और यहाँ पे आर टी है ही। फॉर्मूला क्या था? Pi is equal to C R T, universal gas constant और टेम्परेचर। तो यहाँ पे R T as it is है, given mass upon molecular mass, और यहाँ पे आ जाएगा वॉल्यूम। तो ये अब हमारा बन गया नया फॉर्मूला जिसको हम न्यूमेरिकल में यूज करेंगे। ठीक है, क्लियर है इतना? अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद क्या है, हम कुछ solutions की बात करते हैं। ठीक है, उस देखो हमारी बॉडी में कंसंट्रेशन होता है सॉल्ट का, NaCl का कुछ कंसंट्रेशन है हमारी बॉडी में, NaCl मास बाय वॉल्यूम का कुछ कंसंट्रेशन है जो कि है 0.9%। 0.9% हमारी बॉडी में, हम मान लेते हैं हमारे सेल के अंदर सॉल्ट का कंसंट्रेशन 0.9% है। अब अगर हम कभी बीमार पड़ते हैं और हमें ड्रिप लगती है, तो ड्रिप लगने के बाद हमारी बॉडी में कुछ भी चेंजेस देखने के लिए नहीं मिलते हैं। ठीक है, ऐसा नहीं होता कि हमारी बॉडी बहुत ज़्यादा फूल गई है या फिर हमारी बॉडी बहुत ज़्यादा श्रिंक हो गई है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हमारी बॉडी के अंदर जो सेल का कंसंट्रेशन, जो हमारी बॉडी में सॉल्ट है उसका कंसंट्रेशन 0.9 है, तो जो हमें ड्रिप लग रहा है उसका भी कंसंट्रेशन, जो भी हमें ड्रिप वगैरह लगता है उसका भी कंसंट्रेशन कितना होता है, 0.9% होता है। अगर चेंजेस आते हैं तो ड्रिप लगाने के बाद आपको अलग सा महसूस होगा, ऐसा लगेगा जैसे कि आप फूल गए हो या फिर आप श्रिंक हो गए हो। ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं होता। इसी तरीके से कॉम्पोजिशन बनाए जाते हैं ताकि जैसे मेडिसिन वगैरह हो गया, ड्रिप वगैरह हो गया, इनको लेने के बाद हमारी बॉडी के अंदर कुछ भी ऐसा चेंजेस नजर नहीं आए। क्लियर है? तो जब हमने सेल का कंसंट्रेशन देखा जो हमारी बॉडी के अंदर है और जो हमने बाहर का कंसंट्रेशन देखा, मान लो ये है हमारी बॉडी, इसके अंदर का सेल है, इसका कंसंट्रेशन कि, कितना है, इसका कंसंट्रेशन है 0.9% और ये जो बाहर है इसका कंसंट्रेशन कितना है, ये भी 0.9% है। तो कंसंट्रेशन में कोई चेंज नहीं होने की वजह से यहाँ पे कोई भी मूवमेंट नहीं होगा, कोई भी OSMOSIS कोई भी OSMOSIS प्रोसेस अकर नहीं होगा। ऐसे प्रोसेस को हम कहते हैं आइसोटोनिक solution. ये क्या है? आइसोटोनिक solution. आइसोटोनिक solution का मतलब जहां पे कोई भी मूवमेंट ना हो solute का या फिर SOLVENT का, ठीक है। हम यहाँ पे क्या लिखेंगे? When there is when there is no movement, when there is no movement occur and the concentration the concentration of solvent and <clears throat> solution are equal. When there is no movement occur and the concentration of solvent and solutions are equal, hence there is hence there is no osmosis. This process this process is known as isotonic solution. Isotonic solution. उस प्रोसेस को क्या कहते हैं हम? उस प्रोसेस को कहते हैं आइसोटोनिक solution. क्लियर है? बट अगर क्या हो, जो हम ड्रिप लगा रहे हैं उसका कंसंट्रेशन ज्यादा हो जाए 0.9 से, मान लेते हैं ये है, ये सेल है, अभी इसका कंसंट्रेशन कितना है, 0.9% है, और बाहर का कंसंट्रेशन कितना है, ये है हमारा मोर देन 0.9%। तो मुझे ये बताओ यहाँ पे मूवमेंट कैसा होगा, ये वाला पार्ट अंदर जाएगा या फिर अंदर से पार्ट बाहर आएगा, ये बताओ। OSMOSIS का प्रोसेस क्या है कि हमेशा वो लोअर कंसंट्रेशन से हायर कंसंट्रेशन की तरफ जाता है, तो सेल का भी कंसंट्रेशन कैसा है, कम है, और बाहर का कंसंट्रेशन कैसा है, ज्यादा है। तो यहाँ पे सेल का कंसंट्रेशन कम होने की वजह से और जो पूरा बाहर का solution है उसका कंसंट्रेशन ज्यादा होने की वजह से ये क्या होगा, मूवमेंट होगा इनर से आउटर की साइड, जिसकी वजह से जो सेल है वो श्रिंक होना स्टार्ट हो जाता है। ऐसे solution को हम बोलते हैं हाइपोटोनिक solution. इसकी हेडिंग लिखो, हाइपोटोनिक Hypotonic solution. ठीक है, हाइपोटोनिक solution में हम क्या लिखेंगे? When the concentration of cell is lower than the concentration of solution, ये हम मान लेते हैं ये पूरा हमारा solution है। When the concentration of cell is lower than the concentration of solution, so the movement of particles, hence नहीं, so the movement of particles start from, start from lower concentration to higher concentration, start from lower concentration to higher concentration, hence cell will shrink. जब इसका कंसंट्रेशन बाहर निकलने की कोशिश करेगा तो ये सेल कैसा हो जाएगा? श्रिंक हो जाएगा। And this process is known as, this process is known as hypotonic solution. Hypotonic solution. इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? हाइपोटोनिक solution कहते हैं। अब थर्ड केस क्या हो सकता है कि सेल की कंसंट्रेशन ज्यादा हो और जो बाहर solution है उसकी कंसंट्रेशन कम हो। ठीक है, हम ले लेते हैं इस बार सेल की कंसंट्रेशन ज्यादा है, ये सेल है, इसकी कंसंट्रेशन मोर देन 0.9% है और इसका कंसंट्रेशन 0.9 मान लेते हैं। तब क्या होगा? The concentration of cell is कैसा है? मोर। यहाँ पे हम लिख सकते हैं the concentration of cell is more than the concentration of solution, hence, hence, hence the movement start from lower concentration to higher concentration, lower concentration to higher concentration, lower concentration to higher concentration, and cell will, and cell will start Swell up. This process is known as, this process is known as, इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, इस प्रोसेस को हम बोलेंगे hypertonic solution. Hypertonic solution, this process is known as hypertonic solution. जहां पे क्या हो जाएगा, जो सेल है वो स्वेल अप हो जाएगा, सेल का जो कंसंट्रेशन है वो ज्यादा होगा एज कंपेयर टू उसके सराउंडिंग्स के कंसंट्रेशन से। ठीक है, नोट डाउन करो इतना। अब एक लास्ट टॉपिक बचा है आज की क्लास के लिए, वो क्या है, रिवर्स OSMOSIS. यहीं पे कर लेते हैं। इसकी बात क्या है, ये रिवर्स OSMOSIS. देखो OSMOSIS क्या था, हमें ये पता है कि हायर कंसंट्रेशन से, आई मीन लोअर कंसंट्रेशन से जब हायर कंसंट्रेशन की तरफ मूवमेंट होता है तो उसको हम बोलते हैं OSMOSIS. अब यहाँ पे क्या होगा, उल्टा प्रोसेस स्टार्ट होगा, higher concentration to lower concentration को हम बोलेंगे रिवर्स OSMOSIS. नाम से ही पता चल पा रहा है। हम्म, ये हमने लिया है, यहाँ पे हमने एसपीएम लगाएंगे। ये क्या है, एसपीएम। ठीक है, अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हमने लिया है, हम मान लेते हैं यहाँ पे सॉल्ट वाटर है, ठीक है, और यहाँ पे क्या है, फ्रेश वाटर है, फ्रेश वाटर। एक साइड सॉल्ट वाटर है, एक साइड फ्रेश वाटर है। तो हमें पता है कि अभी जो फ्रेश, ये जो सॉल्ट वाटर है इसका कंसंट्रेशन ज्यादा है, और जो सॉल्ट, ये जो, हाँ, ये जो फ्रेश वाटर है इसका कंसंट्रेशन कैसा है, इसका कंसंट्रेशन कम है। तो ये बात हमें पता है कि through semi permeable membrane fresh water जो है ये सॉल्ट वाटर की तरफ मूव करेगा। बट अगर क्या हो, हम इसमें इतना प्रेशर दे दें कि एक टाइम ऐसा आएगा कि ये एसपीएम जो है वो काम करना बंद कर देगा, यानी कि मूवमेंट रुक जाएगा। बट अगर उससे ज्यादा हम प्रेशर अप्लाई कर दें तो क्या होगा, ये सॉल्ट वाटर जो है वो फ्रेश वाटर की तरफ मूव करने लग जाएगा, यानी कि प्रोसेस जो है उल्टा हो जाएगा, हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ मूवमेंट होने लगेगा, उसको हम बोलते हैं रिवर्स OSMOSIS. जो ये वाला प्रोसेस हम सबके घरों में लगा हुआ है, क्या है ये, आरओ। आरओ यही काम करता है, कि जो सॉल्टी वाटर होता है, जो कंटामिनेटेड वाटर होता है, उसको क्या करता है, फ्रेश वाटर में कन्वर्ट करके हमको देता है। ठीक है, तो यही तो है, सॉल्टी वाटर है, बट हमें कैसा चाहिए, फ्रेश वाटर चाहिए। तो क्या करेगा, कंटामिनेट को दूर करेगा। यहाँ पे high concentration to low concentration movement होता है, इसको हम बोलते हैं रिवर्स OSMOSIS. क्लियर है? यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, the movement of, the movement of solvent from higher concentration to lower concentration when we apply pressure is known as reverse, is known as reverse osmosis. उसको हम क्या कहते हैं, रिवर्स OSMOSIS कहते हैं। क्लियर है? एक बार नोट डाउन कर लो इसको फटाफट से। ये हमारा रिवर्स OSMOSIS तक कंप्लीट हो चुका है। अब इसके बाद हमारा जो लास्ट टॉपिक बचा है वो क्या है, एबनॉर्मल मोलर मास, जो कि हम करेंगे नेक्स्ट क्लास में। आज की क्लास में इतना ही था, बस एक लास्ट टॉपिक बचा है एबनॉर्मल मोलर मास। उसके बाद हम NCERT की रीडिंग करेंगे एंड देन चैप्टर फिनिश। क्लियर है? आज की क्लास में जितना पढ़ा है अच्छे से पढ़ना, अगर कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हो। ओके, थैंक यू।